आप देखिए कब भूकंप आया, 11:35 वो समय था जब भूकंप आया। केंद्र इसका कहां था? नेपाल का जाजरकोट। कितनी तीव्रता थी इसकी? 6.4 इसकी तीव्रता मापी गई है रिक्टर स्केल में। 3 भूकंप के झटके। अब देखिए असर क्या हुआ, कहां हुआ? नेपाल और भारत में इस भूकंप का असर देखने को मिला। कहां सबसे ज्यादा नुकसान हुआ? जाजरकोट, नेपाल, रुकुम पश्चिम और नेपाल में सबसे ज्यादा असर हुआ। कितना नुकसान हुआ है? 100 से ज्यादा लोगों की मौत अब तक इस भूकंप के कारण हो चुकी है। 100 से ज्यादा ही लोग अब तक घायल बताए जा रहे हैं, जिन्हें इलाज के लिए भर्ती करवाया गया है। अब देखिए बड़ी खबर इसी से जुड़ी आपको बता दें, नेपाल के जाजरकोट में पीएम प्रचंड पहुंचे। प्रभावित इलाकों का दौरा प्रचंड ने किया। नेपाल पीएम ने प्रभावितों से मुलाकात की। जाजरकोट में भारी नुकसान हुआ, जहां पर वो पहुंचे, लोगों से मुलाकात की और हर संभव मदद देने का भरोसा भी लोगों को दिया है। ये तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से नेपाल में भूकंप ने तबाही मचाई और उसके बाद प्रधानमंत्री खुद लोगों के बीच में पहुंचे, जहां पर सबसे ज्यादा नुकसान हुआ, वहां के प्रभावितों से मुलाकात की और हर संभव मदद देने का भरोसा दिया है। अभी तक आपको बता दें कि इस पूरे जो ये भूकंप आया था इसने भारी तबाही मचाई है, कई लोगों की जान अब तक इसमें जा चुकी है। और बीरेंद्र लगातार काठमांडू से हमारे साथ बने हुए हैं। बीरेंद्र, आपसे ये भी जानना चाहेंगे कि अभी सबसे ज्यादा नुकसान कहां देखा गया है इस भूकंप से और कितने लोगों की वहां पर मौत हुई है? आगे आने वाले समय में और क्या राहत यहां पर पहुंचाई जा सकती है प्रभावितों को, क्योंकि जिस तरीके से हमने देखा मुलाकात की है पीएम प्रचंड ने, उसके बाद अब क्या फैसला लिया गया है सरकार की तरफ से?
जैसे कि मैंने पहले ही बताया कि नेपाल के उस एरिया में जो प्रदेश है करनाली प्रदेश, करनाली प्रदेश का 3 जिला में प्रभावित था, सल्यान, रुकुम और जाजरकोट। उसमें से सिर्फ जाजरकोट जो जिला है वो पूर्ण पहाड़ी जिला है। जाजरकोट में अभी तक 97 लोगों की मौत हो गई है और जब टोटल मिला के, कुल मिला के कहा जाए तो 166 लोगों की मौत हुई है इस भूकंप को लेके, भूकंप के कारण से। और कुछ लोग अभी भी मलबे में दबे हुए हैं ऐसे कहा जाता है। सुरक्षाकर्मी बचाव राहत का कार्य वगैरह सारा जारी है। नेपाल के पीएम ने कैबिनेट मीटिंग बुलाया है, कैबिनेट मीटिंग से कोई डिसाइड किया जाएगा। जो लोकल गवर्नमेंट है, लोकल गवर्नमेंट अपना राहत पैकेज का घोषणा कर दिया है।
जी
और सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ टेलीकम्युनिकेशन का सबसे बड़ा समस्या हो गया था, अभी टेलीकम्युनिकेशन ठीक हो गया है। और टेलीकम्युनिकेशन कंपनी जो है नेपाल में 2 कंपनी, नेपाल टेलीकॉम और नेपाल एनसेल, दोनों कंपनी ने निःशुल्क कर दिया, यानी कि कहीं पे फोन वोन करने के लिए निःशुल्क कर दिया गया है।
जी जी
अभी तक इतना अपडेट है।
ठीक है ठीक है ठीक है वीरेंद्र, बहुत धन्यवाद आपका तमाम अपडेट देने के लिए, तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए हमारे दर्शकों तक। और एक और बड़ी खबर आपको बता दें, नेपाल में भूकंप पर प्रधानमंत्री मोदी ने दुख जताया है। नेपाल के लोगों के साथ हम खड़े हैं, प्रधानमंत्री मोदी ने कहा है नेपाल को हर संभव सहायता देंगे। पीएम ने एक्स पर अपनी पोस्ट में लिखा है कि भारत नेपाल के लोगों के साथ एकजुटता से खड़ा है और हर संभव सहायता देने के लिए हम तैयार हैं। हमारी संवेदनाएं शोक संतप्त परिवारों के साथ है और हम घायलों के शीघ्र स्वास्थ्य होने की कामना करते हैं।
जब सियासत के शोर में खबर खोने लगे, जब सूचनाएं कम, हंगामा ज्यादा होने लगे, तब जरूरी है संविधान के पन्ने पलटना, खबर की तह हटाकर आगे निकलना। मगर ये करेगा कौन? इसलिए अब टूटेगा मौन, जिसे मालूम है सियासत की बिसात, जिसने देखी है सत्ता की शह और मात। पक्की खबर, सच्ची बात, एक घंटे सिर्फ आपके साथ, भारत की बात, रोहित सिंह सावल के साथ, सिर्फ ABp news पर। ABp news आपको रखे आगे।